अगर आपको है एक्ने और पिंपल्स की समस्या तो इस वीडियो को ज़रा भी मिस ना करें, क्योंकि इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ दो ऐसे face washes, Garnier Men Acno versus Nivea Men acne face wash, जो आज के डे टू डे लाइफ में बहुत से लोग यूज़ कर रहे हैं पिंपल्स को कंट्रोल करने के लिए। उसके पहले आपको ये कहना चाहूँगा कि पिंपल्स में फेस वॉश का क्या रोल रहता है। फेस वॉश आपके स्किन को अच्छे से क्लीन करेगा ताकि पिंपल्स की वजह से जो बैक्टीरिया फैलता है वो कंट्रोल में रह सके। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट रोल रहता है एक फेस वॉश का। तो जब मैं कंपेयर करता हूं Garnier men acno face wash versus Nivea men acne face wash, ये दोनों ही फेस वॉश में अगर कोई स्ट्रॉन्ग इफेक्ट देगा आपके स्किन पे तो वो है Garnier men acno face wash. Compare to Nivea ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब यहाँ पे ये बात नहीं है कि जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो आपको यूज़ करना है। दोस्तों अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप गार्नियर के लिए जाइए, और अगर आपकी स्किन जो है वो ड्राई है तो आप नेविया के लिए जाइए। अब ये सबसे बड़ा डिफरेंस आपको क्यों कह रहा हूँ, because जो ऑयली स्किन रहती है, जो ऑयली जिसकी फेस स्किन रहती है, उनको डीप क्लीनिंग की ज़रूरत है और स्ट्रॉन्ग क्लीन जो कह सकते हैं उस फे, वैसे फेस वॉश की ज़रूरत है। तो गार्नियर वैसे स्ट्रॉन्गर कैटेगरी का है। और सेकेंडली जब मैं बात करता हूँ Nivea men acne face wash की, ये एक माइल्ड कैटेगरी का फेस वॉश है कंपेयर टू गार्नियर। तो जिनकी स्किन ड्राई है वो लोग ये फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं, because अगर ड्राई स्किन वालों ने गार्नियर का एक्नो फेस वॉश यूज़ कर लिया तो उनको उनकी स्किन और ड्राई लगेगी और सफ़ेद सफ़ेद सा एक परत जैसा भी लगेगा। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ कहना चाहूँगा कि दोनों ही फेस वॉशेज में जो है वो केमिकलाइज इंग्रेडिएंट्स है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ये फॉलो करनी है कि दोनों फेस वॉशेस की आदत आपको नहीं लगानी है। अगर आप इन दोनों में से किसी एक फेस वॉश की भी आदत लगा लेते हो तो आपकी स्किन उसके यूज टू हो जाएगी। सिंपल सा तरीका यूज़ करिए। अगर आपको एक्ने आ रहा है तो जब तक आपको एक्ने है, एक हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता इस फेस वॉश को यूज़ करिए और इसके बाद इस फेस वॉश को डिसकंटिन्यू कर दीजिए। मैं दोनों ही फेस वॉश की बात कर रहा हूँ। अभी इससे क्या होगा कि आपको उसकी आदत भी नहीं लग जाएगी, because अगर आपको इसकी आदत लग गई तो जिस दिन आपने ये फेस वॉश यूज़ नहीं कर लिया तो आपका चेहरा लगेगा फेड और एकदम सूखा सूखा चेहरा लगेगा। तो सिंपल सी बात है, आप इसकी आदत ना लगा ले। अब वापस आते हैं कंपैरिजन के और पे। जब मैं बात करता हूँ ठंडक के बारे में तो गार्नियर का फेस वॉश है जो है वो ज़्यादा ठंडक प्रोवाइड करता है नेविया मेन के फेस वॉश के कंपैरेटिव, वो ज़्यादा ताजगी प्रोवाइड करता है। बट ऐसा है कि बहुत से लोगों को वो ठंडक पसंद नहीं आएगी, because ये ठंडा आपके चेहरे को बहुत ज़्यादा देर ही रखता है, मेंथॉल उसमें भर भर के जो है। और नेविया मेन का जो एक्ने फेस वॉश है एक लिमिट तक प्रॉपर वे में आपके चेहरे को रिफ्रेश और ठंडा रखेगा। अब जब मैं बात करता हूँ दोनों की प्राइसिंग के बारे में, दोनों की pricing none and the same है, मतलब 19-20 का फ़र्क है, ज़्यादा इतना बड़ा भाव में फ़र्क नहीं है। उसी के साथ ये भी कहना चाहूँगा, अवेलेबिलिटी की जब मैं बात करता हूँ तो गार्नियर मेन का एक्नो फेस वॉश हर दुकान में अवेलेबल है और नेविया मेन का एक्ने फेस वॉश केवल और केवल मुझे ऑनलाइन मिला।
ऐसे नॉर्मल लोकल वेंडर्स पे, जो लोकल स्टोर्स थे मुझे वहाँ पर मिला नहीं, इंक्लूडिंग ब्यूटी का सामान जो स्टोर बेचता है वहाँ पर भी ये फेस वॉश मुझे मिला नहीं। तो अवेलेबिलिटी में गार्नियर का फेस वॉश जो है वो आगे है। अब आप कौन सा यूज़ करो, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो गार्नियर के लिए जाइए, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो नेविया के लिए जाइए, और अगर आपको सच्ची में कुछ पता नहीं कि आपकी स्किन सच्ची में ऑयली है, ड्राई है या फिर कॉम्बिनेशन है, तो सीधा और सीधा Nivea men acne face wash use करिए ताकि आपको जो है वो माइल्ड इफेक्ट मिल सके। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट मुद्दा कहना चाहूँगा, अगर आप एक्ने की जो क्रीम है या एक्ने के जो फेस वॉशेज है वो यूज़ कर रहे हो, अलग अलग नुस्खे देख रहे हो यूट्यूब पे और आपको कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है, तो मेरे भाई ये यूट्यूब वगैरह का चक्कर सब छोड़ दो, सीधा से जाओ एक स्किन स्पेशलिस्ट जिसको कहते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट, वो आपको बताएंगे कि आपके स्किन पे एग्जैक्टली हुआ क्या है, क्या आपको एलर्जी है, या आपको कोई साइड इफेक्ट हुआ है, तो वो आपको प्रॉपरली बता देंगे। ये एक वीडियो में खाली दोनों के डिफरेंस के बारे में बता रहा हूं। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम एक्ने के सॉल्व नहीं हो रहे तो सीधा नहीं सीधा एक स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाइए और अपने जो डाउट्स है वो दूर करवा लीजिए। और अन्य कोई डाउट्स है, जो छोटे मोटे डाउट्स है, तो आप नीचे जाके इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके पूछ सकते हो। इसी के साथ अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और दोनों ही फेस वॉशेस में अगर आपको कोई भी फेस वॉशेस खरीदना है तो इसकी लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहां पे आप जाके परचेज डायरेक्टली कर सकते हो। तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बोलिए कमेंट सेक्शन में। अगर आप दोनों में से कोई भी एक प्रोडक्ट यूज कर रहे हो तो उसके भी रिजल्ट कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए, और अगर आपको कोई वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। चलो till then stay healthy, stay happy, bye bye, be motivated. It's Rohan Wakchaure signing off. I will see you in the next video.